दिल्ली के CM Arvind kejriwal ने शुक्रवार को केंद्र सरकार पर बड़ा हमला किया। arvind kejriwal ने कहा कि बीजेपी को आम आदमी पार्टी के बढ़ने से डर लग रहा है। एक एक करके आम आदमी पार्टी की सरकार के मंत्रियों को झूठे केस में गिरफ्तार किया जा रहा है। बीजेपी की सरकार को पता नहीं है कि हमें जेल जाने से डर नहीं लगता है। अब आम आदमी पार्टी का वक्त आ गया है और हमें कोई नहीं रोक सकता।
ये नहीं चाहते कि आम आदमी पार्टी पूरे देश के अंदर इनकी टक्कर में खड़ी हो, पर मैं इन्हें कहना चाहता हूं, तुम जो मर्जी कर लो, आम आदमी पार्टी अब आम आदमी पार्टी को पूरे देश में फैलने से कोई नहीं रोक सकता। आम आदमी पार्टी पूरे देश के लोगों की उम्मीद बन चुकी है। देश के अंदर हर आदमी चाहता है मेरे बच्चे को अच्छी शिक्षा मिले। देश के अंदर हर आदमी चाहता है मेरे परिवार को अच्छा इलाज मिले। देश के अंदर हर आदमी चाहता है हमें 24 घंटे बिजली मिले, अच्छी सड़कें मिले, अच्छा पानी मिले, अच्छी बिजली मिले, फ्री बिजली मिले। सब लोग अच्छी सुविधाएं चाहते हैं। हर आदमी चाहता है देश के अंदर भ्रष्टाचार खत्म हो। हर आदमी चाहता है मेरा देश दुनिया का नंबर वन देश बने। अब आम आदमी पार्टी से ही उम्मीद है पूरे देश के लोगों को, उसको रोक, उसको फैलने से कोई नहीं रोक सकता। एक अंग्रेजी में कहावत है, no one can stop the idea whose time has come. Aam Aadmi Party's time has come, India's time has come. Bharat का समय आ चुका है, अब कोई नहीं रोक सकता। दिल्ली के कामों को रोकना चाहते हैं। दिल्ली के अंदर जो शानदार काम हो रहे हैं, सिंगापुर की सरकार, सिंगापुर की सरकार पूरे दुनिया के मेयर बुलाए उन्होंने और केजरीवाल को बुलाया कि आके इनको जरा सा सिखाओ कि आप दिल्ली में क्या काम कर रहे हो। इससे बड़ी गर्व की बात क्या हो सकती है। दिल्ली के कामों की पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है। ट्रंप साहब की वाइफ आई थी, वो हमारे स्कूल देखने जाती हैं। ये हमारे दिल्ली के कामों को रोकना चाहते हैं। खासकर दिल्ली में एजुकेशन और हेल्थ में बहुत शानदार काम हुए, इसीलिए उन्होंने पहले हेल्थ मिनिस्टर को जेल में डाला और अब एजुकेशन मिनिस्टर को इन्होंने जेल में डाला। पर मैं दिल्ली के और देश के लोगों को यकीन दिलाना चाहता हूं कि काम नहीं रुकेंगे। इन्होंने सत्येंद्र जैन को दो महीने से जेल में दो महीने रख लिया, तीन महीने रख लेंगे, चार महीने फिर निकल आएंगे, काम फिर चालू हो जाएंगे। manish sisodiya जी को अब ये जेल भेजेंगे, महीना दो महीना तीन महीना कब तक जेल में रखेंगे? तो झूठा केस है, कोर्ट में जाके गिर जाएगा, डांट पड़ेगी इनको, देख लेना। manish sisodiya जी बाहर निकल आएंगे, काम नहीं रुकेगा। पचहत्तर साल में इन पार्टियों ने मिलके देश को बर्बाद कर दिया। पचहत्तर साल में कितने देश हमसे आगे निकल गए। क्यों? हमारे में कोई कमी है? भारत के लोगों में कोई कमी है? सबसे इंटेलिजेंट लोग हैं भारत के लोग। इन पार्टियों ने दगा दिया है, इन्होंने लूटा है, इन पार्टियों ने मिलकर देश को लूटा है। ये अपनी लूट जारी रखना चाहते हैं, लेकिन अब देश खड़ा हो रहा है।
दिल्ली से जो ये चिंगारी निकली है ये पूरे देश में फैलेगी और इसे कोई नहीं रोक सकता, because it's time has come. अब देश खड़ा हो रहा है, देश जाग रहा है, देश ने देख लिया कि हो तो सकता था यार, अगर दिल्ली में हो सकता तो 75 साल में क्यों नहीं हुआ, बाकी देश में क्यों नहीं हुआ। इन पार्टियों ने मिलकर देश को जानबूझ के गरीब रखा, इन पार्टियों ने मिलकर देश को जानबूझ के अनपढ़ रखा। अब नहीं होगा। अब मेरा देश दुनिया का नंबर 1 देश बन के रहेगा। तुम जितने manish sisodiya को जेल में डाल लो, जितने सत्येंद्र जैन को, अरविंद केजरीवाल को भी डाल लो, सूली पे चढ़ा दो, खूब अरविंद केजरीवाल निकलेंगे, खूब manish sisodiya निकलेंगे, अब तो देश आगे बढ़ेगा।